मेरा नाम पूजा शर्मा है and I am a clinical data coordinator I would like to thank कि आज मुझे यह opportunity मिली कि मैं आपको thank you बोल सकूं मैं आपको पिछले एक डेट जिस सालों से follow कर रही हूं और मेरे अंदर जो मुस्लिम और इसलाम के लिए कुछ-कुछ गलत फहमया थी शैदो clear हो गई है and जैसे आपने कहा आपने कुरान की कई आयतों के बारे में कहा मैं सोचती हूँ क्यों कि गीता हो कुरान हो बाइबल हो कोई भी हो सब में एक ही बात common लिखी है कि आप अपने first करते जाओ जूट मत बोलो किसी की अन्यान हत्या मत करो और जो जैसे कि एक बंदे ने बोगा कि religion की वज़ा से इतने दंगे फसाद हो रहे हैं मुझे नहीं लगता है कि इस वज़ा से even I agree with you Dr. Zaki Naik because मैं जहां तक जानती हूँ मैंने थोड़ा बहुत बढ़ा है इसलाम में नहीं लिखा है जो हम बोलते हैं न कि terrorist आदा से जादा मुस्लिम होते हैं नहीं ऐसा नहीं है इसलाम में लिखा है कि जब आप किसी की बेवज़ा हत्या करते हो कि तो आप चैद मुस्लिम नहीं हो यह इसलाम में नहीं लिखा है कि आप किसी की हत्या करो being a Muslim, आप किसी के हत्या करो या being a Hindu, किसी के आप हत्या करो I would like to thank you Dr. Zakir Naik कि बहुत सारी confusions थी, जो काफी दूर हो गई है Thank you जजाक अल्ला, बहन ने कहा कि वो तकरीब उन्देर साथ से में तकरीब सुन रही है और उन्हें यकीन हो गया है कि अर्मदलिल्ला, इसलाम एक सही मजब है और नफरत नहीं सिकाता है किसी का बिनावजे कतल नहीं करना सिकाता है और इन्शालला मैं दूआ करूँ अल्ला सुमान ताला से बहन कि आप इन्शालला कुरान मजजिद का तर्जमा पढ़िए अगर वो लेडिस के सेक्षिन में हैं तो इस बहन को कुरान मजजिद का तर्जमा दे अंग्रेजी में या हिंदी में जो भी दवान हो चाती है और में दूआ करूँगा इन्शालला कि आप कुरान मजजिद का तर्जमा पढ़िए इन्शाला और हिदात पाएंगे जाला कर ला